नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आप सभी का MD Classes के यूट्यूब चैनल में। एक बढ़िया वैकेंसी आप सभी के लिए आ चुकी है, जैसा कि आप में से बहुत सारे बच्चों ने ऑलरेडी इसका फॉर्म भर दिया था। यह है ib की वैकेंसी, बोले तो intelligence bureau की वैकेंसी। एक बहुत ही बेहतरीन सा पोस्ट और आपके सिलेक्शन पाने का एक बहुत ही आसान सा जरिया। इस पेपर में कैसे कैसे सिलेक्शन पाना है, क्या क्या चीजें हैं इस पेपर में, कुल मिला के कितनी वैकेंसीज और तैयारी कहां से करें, वो सब कुछ हम इस वीडियो में देखने वाले हैं। तो वीडियो बहुत महत्वपूर्ण होगी, पूरी वीडियो को एकदम ध्यान से जरूर देखिएगा। पर अभी तक जो बच्चा नया है, जिन्होंने अभी तक चैनल को सब्सक्राइब नहीं कर रखा, सभी के सभी सब्सक्राइब कर लीजिए, बेल आइकॉन पर क्लिक करिए ताकि आपको आने वाले हर वीडियो की नोटिफिकेशन मिलते रह जाए। चलिए आते हैं, समझते हैं क्या है और कुल मिला के कितनी वैकेंसी है। ib का मतलब होता है intelligence bureau में आपको वर्क्स करना। ये कि देखा जाए तो आपको पता ही है कि ऑलरेडी एक गवर्नमेंट वैकेंसी है और बहुत ही रेपुटेटेड हम बोल सकते हैं कि यहाँ पे वैकेंसी है। इस बार जो इसमें पोस्ट आई है वो टोटल 2000 पोस्ट यहाँ पे आई हुई है, अच्छी खासी पोस्ट है, जिसमें आपको जो अनरिजर्व कैटेगरी उसमें 989 पोस्ट है, then EWS, then OBC, then SC और then ST, ये आपको ऑलरेडी पता होगा। Because ये सारी की सारी पोस्ट मिला के ib ACIO में कुल मिला के 2000 पोस्ट आपको देखने को मिल रहा है। अब आते हैं इसका, अगर इसका फॉर्म, क्योंकि अब ये बताने की जरूरत है नहीं क्योंकि ऑलरेडी इसका फॉर्म ओवर हो चुका है और अब सिर्फ तैयारी में आपको लगना है। तो इसका फॉर्म कितने बच्चों ने भरा है, कैसे क्या है, कौन कौन बच्चा भर सकता है, तो आपको पता है कि मिनिमम जो एज है वो आपको 18 ईयर चाहिए। सिर्फ और सिर्फ आपको ग्रेजुएशन करना है। आपको ग्रेजुएशन अगर आप हो तो आपने इसका फॉर्म ऑलरेडी भरा होगा, आपको 18 ईयर्स का होना चाहिए और मैक्सिमम जो एज है वो है 27 ईयर्स का। ये ib का एज का लिमिट है, इतनी एज लिमिट आपके पास होनी चाहिए। अब जो मेन चीज है वो है आप सभी के लिए यहाँ पे Syllabus का जानना कि हमारे पास पैटर्न किस तरीके से पेपर में आने वाला है, किस तरीके से ib में सारी चीजें आने वाली, वो चीज समझना। देखो, आप में से मैक्सिमम बच्चों ने cgl का या सीएचएसएल का पेपर दिया होगा, बिल्कुल दिया होगा ना, सेम वही पैटर्न होगा। जैसे मतलब क्या, जनरल अवेयरनेस जिसमें आपका जीके जीएस बोले तो फिजिक्स केमिस्ट्री बायो, आपका history geography polity economics current affair सब कुछ होगा, उसको जनरल अवेयरनेस बोला जाता है। Then आपका मैथ्स आएगा, क्वांटिटेटिव एप्टीट्यूड आएगा, ये मैथ्स आपके लिए हो गया। Then आपके पास यहाँ पे रीजनिंग आएगा, then आपके पास इंग्लिश आएगा और जनरल स्टडीज आएगा जिसमें आपके बाकी सारी चीजें होती हैं। नेगेटिव मार्किंग जो होगा वो वन बाई फोर का होगा। इसका मतलब अगर आपने वन चार क्वेश्चन गलत कर दिए तो एक सही क्वेश्चन का आंसर आपको नहीं मिलेगा उसका नंबर, ये आपका नेगेटिव मार्किंग हो गया। एक बड़ी ये बात होती है यहाँ पे कि ib में होता क्या है ना कि आपके पास इतने सारे सब्जेक्ट है तो मैथ के क्वेश्चन थोड़े से कम देखने को मिलते हैं। तो एक बड़ी ये बात भी हो जाती है कि जिन बच्चों की मैथ थोड़ी सी कमजोर है, ये नहीं कि मैथ एकदम ही नहीं हो तो भी कर पाओगे, ऐसा बिल्कुल नहीं है। जिन बच्चों की मैथ थोड़ी सी कमजोर है ना, उनके लिए एक बेहतरीन मौका होता है कि वो जीके जीएस रीजनिंग और इंग्लिश में अच्छा स्कोर करो और इस बार सिलेक्शन पूरा का पूरा अपना 100% कंफर्म कर लो, ये चीज रहती है। तो ये चीज आपके पास जो रिटन एग्जामिनेशन होगा वो एक घंटे का होगा और 100 नंबर का ये पेपर आएगा। अगर आपने रिटन रिटन जो है वो क्वालिफाई कर लिया, then 50 number का आपके पास एक डिस्क्रिप्टिव पेपर होगा, अब आपने उसको भी क्वालिफाई कर लिया, देन आपको फोन आएगा इंटरव्यू के लिए, और ये इंटरव्यू जो होगा वो 100 नंबर का होगा। मतलब इंटरव्यू भी इस पेपर में एक बहुत खास मायने रखता है, क्योंकि ऑलरेडी 100 नंबर का इंटरव्यू होने वाला ही बात आपको पता चल रहा है, बट इजीली हो जाता है। लेकिन जो बड़ी चीज है यहाँ पे वो ये है कि इसकी कट ऑफ थोड़ी सी हाई जाती है। हाई जाने का मतलब ये होता है 60 से 70 नंबर तो आपको मिनिमम लेकर आना है इस 100 में से, और आप इजीली ला सकते हो क्योंकि पेपर थोड़ा ईजी होता है। तो हर बच्चा कहता है यार मैंने तो 90 अटेम्प्ट करा, कोई कहता है मैंने पंचानवे किया, कोई कहता है मैंने 85 किया, कोई कहता है मैंने 70 करा। तो इसी वजह से कट ऑफ थोड़ी सी हाई जाती है। 70 नंबर मिनिमम कोशिश करो, क्योंकि सिलेक्शन भी लेना आपको, फाइनल एक कट ऑफ बनेगी तो आप उससे फिर बाहर हो जाओगे अगर आप कट ऑफ एक आध दो नंबर आगे पीछे होते हो तो। तो आपको ये कोशिश करना किसी भी तरीके से आपको 60-70 नंबर स्कोर करना है। ये Syllabus है जिसमें सब कुछ आ रहा है, कुछ भी बचा नहीं है। क्या है इसके लिए खास वो कंप्लीट हम यहाँ पे देखते हैं। तो मैंने सुबह 9 बजे आप सभी के लिए मैथ की एक सीरीज स्टार्ट करी है जो मंडे से सैटरडे चलती है। सीरीज बहुत इंपॉर्टेंट है। इस तरीके से उसकी आपको जो थंबनेल है वो देखने को मिलता है, बहुत इंपॉर्टेंट है यहाँ पे। ये सिर्फ एनटीपीसी लिखा हुआ, बट अभी ये बिल्कुल चेंज हमने कर दिया, और ये ib के लिए, सीईटी के लिए, एनटीपीसी के लिए, आपका सीबीटी 2 के लिए, सभी के लिए हमने ये कर दिया। बाकी आपको कोई भी पीडीएफ चाहिए तो इसके लिए ऑलरेडी आप MD Classes ऐप डाउनलोड कर सकते हो, बट नीचे जो लिंक दे रखा है यहां से जाइएगा और यहां से ऐप डाउनलोड करिएगा ताकि आप सही ऐप पे पहुंच पाइए। ओके, तो इस ऐप पे आपको रेगुलर अपडेट्स मिलते रहेंगे, रेगुलर आपको हर चीज मिलती रहेंगी, रेगुलर आपको पीडीएफ मिलते रहेंगे, रेगुलर आपके टेस्ट होते रहेंगे और भी कई सारी चीजें इस ऐप पे होंगी। तो आपको ये ऐप भी जाके डाउनलोड कर लेना ताकि आपको सारी चीजें मिल पाए। अब एक बार क्लास की टाइमिंग देख लीजिए। जो बच्चा मैथ की तैयारी कर रहा है, नाइन ए एम सुबह मैथ्स होता है, देन 8 बजे आपके पास यहाँ पे जीके जीएस होता है। ये दोनों चीजें आपको अच्छे से ख्याल रखना है, इसमें आपको कुछ भी चीज यहाँ पे वो नहीं करना कि आपको सिलेक्शन से दूर ले जाए। ये बेहतरीन है। रीजनिंग का सीरीज जल्दी ही लेकर आने वाले, जिससे आपको रीजनिंग की जो प्रॉब्लम्स है वो कंप्लीट दूर हो जाएंगी और आप आसानी से रीजनिंग के क्वेश्चन फिर सॉल्व कर पाओगे। ओके है भाई, सबको समझ में आ रहा है, कोई परेशानी? तो ये ib का कंप्लीट Syllabus मैंने आपके सामने डिस्कस किया। इसमें आपके मैथ्स भी, रीजनिंग भी, जीके जीएस भी, इंग्लिश भी, सब कुछ आने वाला है। वन बाई फोर का नेगेटिव मार्किंग है और आप आराम से इस कोर्स, इस पूरे पेपर में सिलेक्शन ले सकते हो अगर आपने अच्छे से भी तैयारी कर रखी है तो। थैंक यू सो मच इस वीडियो को देखने के लिए। Best of luck for your exam और जबरदस्त तरीके से जुड़ जाइए MD Classes के साथ। जो बच्चा नया है सब्सक्राइब कर लीजिएगा, बेल आइकन में क्लिक करिएगा और सारी वीडियो देख जाइए। तब तक के लिए bye bye, good night, take care, thank you so much guys.